हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे कुछ टेस्टी और चटपटा खाने की फरमाइश कर रहे हैं या फिर डिमांड कर रहे हैं तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। आज हम इस रेसिपी को एक कप आटे से बनाएँगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बनाना भी बहुत ही ईजी हो जाता है। आप मॉर्निंग के नाश्ते में आसानी से बना सकते हो, बच्चों को भी लंच बॉक्स में दे सकते हो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस नाश्ते को बनाएँगे एक कप चावल के आटे से। आपके पास जो भी चावल का आटा है वो ले सकते हो, आसानी से ये नाश्ता बन जाता है। और यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो फिर आप गेहूँ के आटे से भी इस नाश्ते को बना सकते हो। लेकिन गेहूँ का आटा से जब बनाओगे ना तो उसमें गर्म पानी नहीं डालना है, ठंडा पानी डालना है। तो अब इस चावल के आटे में क्या करेंगे, एक कप हमने चावल का आटा लिया है तो एक कप उबला हुआ पानी लेंगे, एकदम गर्म पानी, ठंडा पानी नहीं डालना है। यदि आप ठंडा पानी डालेंगे चावल के आटे में तो सॉफ्ट नहीं बनेगा, थोड़ा सा कड़क बनेगा, इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। तो गर्म पानी डाल के इस तरह से चम्मच से मिक्स करना है, हाथ नहीं लगाना है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है तो हाथ थोड़ा सा जल सकता है। बस चम्मच से इस तरह से मिक्स करके छोड़ देना है। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा गीला लग रहा है, तो हमें गीला ही चाहिए, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं चाहिए। और अच्छी तरह से मिक्स करना है। और इसमें अभी हमने कुछ भी नहीं दिया है, तो अब इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट हो गया है, थोड़ा सा ये ठंडा भी हो गया, आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये गाढ़ा भी हो गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, दो पीस उबला हुआ आलू लेंगे। आप इसमें कच्चा आलू भी डाल सकते हो उबला की जगह, क्योंकि जब आप इस नाश्ते को बनाओगे ना तवे के ऊपर तो कच्चा आलू है अच्छी तरह से पक जाएगा। तो देखिए इस तरह से उबला आलू को एक पीस को हमने ग्रेट कर लिया है, दूसरे को भी सेम ऐसे ही ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो अब इस आलू को आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरह से लच्छे में एकदम निकल गया है। तो अब आसानी से ये चावल के आटे में मिक्स हो जाएगा उबला हुआ रहने के कारण। कच्चा भी देंगे तो मिक्स हो जाएगा, थोड़ा सा अलग लगता है देखने में। अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यदि आप आलू को मैश करके डालते ना तो गुठलियाँ हो जाती, लम्स हो जाते हैं, और यदि ग्रेटर से आप ग्रेट करके डालोगे तो गुठलियाँ नहीं बनेगी, अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। तो अब क्या करना है, इस चावल आटे में डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा कच्चा जीरा। कच्चा जीरा का फ्लेवर इसमें अच्छा आता है इसीलिए डाल रहे हैं। और साथ में आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन भी डाल सकते हो, काला जीरा भी डाल सकते हो, जो है आपके पास वो डाल दें। अब थोड़ा सा कटा हुआ टमाटर डालेंगे, साथ में ही धनिया पत्ती डाल देंगे। मैं हरी मिर्ची नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे के हिसाब से मैं बना रही हूँ। तो अभी ये थोड़ा सा हमें और पतला करना है, तो बचा हुआ जो पानी था ना वो मैं डाल दी हूँ और डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। देखने में एकदम अच्छा दिख रहा है ना, मज़ेदार। देखने में इतना ज़ोरदार है कि खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा ये।
तो अब ये घोल बन के रेडी हो गया है। तो चलते हैं फिर नाश्ता बनाने की ओर। तो आज हम इस नाश्ते को तवे के ऊपर बनाएंगे, एकदम मामूली से तेल में। यदि आप कम तेल खाना पसंद करते हो तो कम तेल में भी बना सकते हो। तो एक चम्मच घोल डालेंगे तवे के ऊपर, इस तरह से हल्का सा फैलाएंगे, क्योंकि एकदम चीला जैसा नहीं बनाना है। ये एकदम पतला भी बन जाएगा चीला जैसे, लेकिन इसे थोड़ा सा चीला से मोटा बनेगा, बनाना है। तो देखिए एक साइड हल्का सा सिक गया है, तो थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल डाल के सिकने के लिए छोड़ देंगे। तो सिक चुका है, तो अब इसे पलट लेते हैं और दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही सेक लेंगे। तो सुबह के मॉर्निंग के टाइम में समझ में नहीं आता है कि डेली डेली क्या बनाया जाए, और हर दिन यदि आप बच्चों को पराठा बना के दोगे तो बच्चे भी बोर हो जाते हैं खा खा के। तो देखिए अच्छी तरह से एकदम सिक चुका है और एकदम सॉफ्ट बनता है। आप इसे बना के रख दोगे ना तो शाम में भी बच्चों को दोगे ना तो एकदम सॉफ्ट बनेगा, मुलायम। तो अब ये सिक चुका है, तो अब क्या करेंगे, अब इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद एक पीस और मैं आपको बना के दिखाती हूँ। सेम वही तवा है, तवा हल्का सा गरम है। गरम तवा के ऊपर चम्मच से इस तरह से घोल डालेंगे और पतला हल्का सा कर देंगे। बस पतला हो गया। अब इसे सीखने के लिए छोड़ देंगे और सेम वैसे ही तरीके से बना के रेडी कर लेंगे। तो चावल आटे का चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हो क्या मज़ेदार लग रहा है, एकदम टेम्पटिंग लग रहा है ना देख के। आप इसे आम के अचार के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है खाने में। और नहीं तो टमाटर की खट्टी वाली चटनी जो कढ़ाई में बनाते हैं या फिर सेक के बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।